पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जो कि हैं ललन सिंह, उनका तस्वीर कहीं नहीं है, लेकिन अशोक चौधरी जो है वो अपनी तस्वीर जो है वो अच्छे से लगवाए हुए हैं। एक तरफ नीतीश कुमार का जो है वो बड़ा सा फ्रेम में जो है उनकी तस्वीर लगाई गई है। 26 नवंबर को जो है वो वेटनरी के मैदान में, यानी पटना के हवाई अड्डा के बगल में जो वेटनरी ग्राउंड है वहाँ पे भीम संसद का आयोजन चल रहा है, यानी आयोजन होने वाला है। लिखा हुआ पोस्टर में बड़े अक्षरों में कि पटना चलो पटना चलो। और एक तरफ जो तस्वीरें दिखा रहे हैं आप वो हैं डॉक्टर अशोक चौधरी जो कि भवन निर्माण मंत्री हैं, और एक तरफ नीतीश कुमार का है फोटो, यानी जदयू का जो प्रदेश अध्यक्ष है वो उनका भी तस्वीर जो है वो नहीं लगाया गया है। ऐसा लोगों का कयास लगाया जा रहा था कि जदयू में जो है वो दो गुट है, एक अशोक चौधरी का तो एक राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह का। लेकिन जो राष्ट्रीय अध्यक्ष और प्रदेश अध्यक्ष का जो है वो तस्वीरें अभी गायब दिखी जा रही है। लेकिन इसमें अभी फिलहाल जो है तस्वीर जो निकल के आ रही है कि दो गुट वाली जो चर्चाएं चल रही थी कि क्या जो जदयू में है वो दो गुट है, इसको लेकर के चर्चाएं काफी तेजी से चल रही थी। जिसको क्या जदयू में दो गुट है, ये सवाल जो है बहुत दिनों से बना हुआ रहता है। और बीच में जो है सवाल ये भी चल रहा था कि सच में जो है जदयू में दो गुट चल रहा है, एक ललन सिंह जो राष्ट्रीय अध्यक्ष है तो वहीं एक मंत्री अशोक चौधरी है, उनका गुट अलग चल रहा है, तो एक ललन सिंह जो है उनका गुट अलग चल रहा है। लेकिन आपको एक तस्वीर दिखाएंगे कि क्या सच में जो है वो गुट दो है। इसकी तस्वीर आपको सीधा दिखा दीजिए, सीधा पोस्टर एक लगा हुआ है, ये नेताजी सुभाष मार्ग है और यहाँ पे भीम संसद, आपको पता होगा कि 26 नवंबर को जो है वो वेटनरी के मैदान में, यानी पटना के हवाई अड्डा के बगल में जो वेटनरी ग्राउंड है वहाँ पे भीम संसद का आयोजन चल रहा है, यानी आयोजन होने वाला है। लिखा हुआ पोस्टर में बड़े अक्षरों में कि पटना चलो पटना चलो। और एक तरफ जो तस्वीरें दिखा रहे हैं आप वो हैं डॉक्टर अशोक चौधरी जो कि भवन निर्माण मंत्री हैं, और एक तरफ नीतीश कुमार का है फोटो। और बीच में जो है भीमराव अंबेडकर की तस्वीर लगी गई है, क्योंकि उन्हीं के नाम से भीम सांसद का जो है संसद का वो आयोजन किया जाएगा। उसके तरफ एक तरफ जो है वो महात्मा गांधी का है पोस्टर, तो वहीं पर है दशरथ मांझी का जो और जगजीवन प्रसाद का जो है वो तस्वीर लगा है। लेकिन जो बातें चल रही है गुट वाली वो आप साफ तौर पर देख सकते हैं, क्योंकि पार्टी के जो है वो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और उनका जो तस्वीर जदयू का जो तीर निशान है वो भी लगा हुआ है। लेकिन पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जो कि हैं ललन सिंह, उनका तस्वीर कहीं नहीं है, लेकिन अशोक चौधरी जो है वो अपनी तस्वीर जो है वो अच्छे से लगवाए हुए हैं। एक तरफ नीतीश कुमार का जो है वो बड़ा सा फ्रेम में जो है उनकी तस्वीर लगाई गई है। लेकिन पहले से ही बात चल रही थी क्या जदयू में जो है वो दो गुट है। लेकिन अब जो 26 नवंबर का जो भीम कार्यक्रम होने वाला है, जिसको लेकर के अशोक चौधरी का जो तस्वीरें लगी हुई है, और यहाँ पे एक बार और भी देख लीजिए कि यहाँ पे कहीं भी प्रदेश अध्यक्ष का जो है, यानी जदयू का जो प्रदेश अध्यक्ष है वो उनका भी तस्वीर जो है वो नहीं लगाया गया है। ऐसा लोगों का कयास लगाया जा रहा था कि जदयू में जो है वो दो गुट है, एक अशोक चौधरी का तो एक राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह का। लेकिन जो वाजिब काम होनी चाहिए, यानी वाजिब जो होना चाहिए कि जदयू के जो है वो राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह है, उनकी तस्वीर होनी चाहिए, क्योंकि नीतीश कुमार की जो है वो लगाई गई है। इस तरफ महापुरुषों का जो है वो तस्वीर लगाई गई है, भीम राव अंबेडकर जी की तस्वीर लगाई गई है, क्योंकि उन्हीं के कार्यक्रम, उन्हीं के नाम पर जो है ये कार्यक्रम रखा गया है, भीम सांसद रखा गया है, क्योंकि दलित महादलित जो है वो आने वाले हैं 26 नवंबर को वेटनरी मैदान में। लेकिन तस्वीरें जो निकल के आ रही है पटना की राजनीतिक गलियारों से, वो आपको साफ साफ पटने के हर एक चौक चौराहे पर पोस्टर के माध्यम से दिखने को मिल जाएगा, जिसमें राष्ट्रीय अध्यक्ष और प्रदेश अध्यक्ष का जो है वो तस्वीरें अभी गायब दिखी जा रही है। लेकिन इसमें अभी फिलहाल जो है तस्वीर जो निकल के आ रही है कि दो गुट वाली जो चर्चाएं चल रही थी कि क्या जो जेडीयू में है वो दो गुट है, इसको लेकर के चर्चाएं काफी तेजी से चल रही थी, जिसको लेकर के आपको हम सादी सीधी तस्वीरें जो है वो दिखा रहे थे किस तरह से पटना में जो है 26 नवंबर को लेकर के पूरी तैयारी जो है वो कर ली गई है। जेडीयू में ऐसा ऐसा लोगों का कयास लगाया जाता है, लोगों द्वारा बताया जा रहा था कि जेडीयू में जो है वो दो गुट है, लेकिन तस्वीरें जो आपको साफ साफ दिख रहा है कि सच में जो है वो जेडीयू में अब दो गुट दिख रहा है। एक अशोक चौधरी का जो बताया जा रहा था, वहीं एक जो है वो ललन सिंह का बताया जा रहा है। लेकिन इसमें जो है राष्ट्रीय अध्यक्ष और प्रदेश अध्यक्ष जो है जदयू के, उनका तस्वीरें जो है नहीं लगाया गया। क्या इस पे आपकी क्या प्रतिक्रिया होगी, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आप देख रहे थे Janta Junction, मेरा नाम ऋषि है।